आज हम बने एक और नया इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तो इसमें ये है कि जैसे बहुत लोग होते हैं जो नई गाड़ी स्विच करते हैं, ठीक है? तो जैसे कोई सेडान चला रहा है, कोई हैचबैक चला रहा है, कोई किसी न किसी गाड़ी से स्विच करता है जो हाई लेवल की गाड़ियाँ होती हैं, जैसे मैंने किया। जैसे मैंने एक सेडान से फुल एसयूवी पे स्विच किया, जिसमें सेडान में रेयर wiper नहीं आते हैं तो एसयूवी में रेयर wiper आता है। तो थोड़ा कंफ्यूजन थी कि रेयर wiper चलेगा कैसे, तो जैसे लोगों को जो उनका कंफ्यूजन है वो दूर हो सके। तो बने रहे हमारे वीडियो में। Welcome to my YouTube channel. Okay, ये है इसका front wiper और ये है इसका बैक wiper. मतलब अक्सर लोग यही करते हैं कि जिसको front wiper चलाना होता है, जैसे आप देखिए, तो इसको अगर हम ऊपर पुल करते हैं तो ये front wiper चलता है। और यही बात होती है, इसको कैसे स्पीड करना है, क्या लो करना है, कैसे क्या करना है, इसमें लोग समझ नहीं पाते हैं। और पाते आज हम आपको बताते हैं ये कैसे इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले जो चीज़ है डिस्प्ले, वो ऑन कर लीजिए। जैसे देखिए अब डिस्प्ले इसका ऑन हो गया है। अब क्या करना है, जैसे आपको front का wiper चलाना है, ठीक है, जैसे मिरर साफ़ करना हो, जैसे मान लीजिए मिरर गंदा है, ठीक है, अब इसको साफ़ करना है तो इसको कैसे करेंगे, इसको जो है ये हम ऐसे ऊपर पुल करेंगे तो ये जो इसका वो वाटर के साथ ये wiper चलने लगा। ओके, अब क्या करना है, जैसे मान लीजिए हमको अभी बारिश हो रही है, कंटिन्यू wiper चलाने हैं, तो इसमें क्या करना है कि इस नोड को नीचे कर देंगे तो ये wiper चलेगा, अपने नॉर्मल स्पीड से चलेगा। अब क्या हमको स्पीड अगर बढ़ानी है तो मिस्ट कर देंगे, देखिए अब चल रहा है। उसके बाद ये I N T है, ठीक है, इसके हिसाब से आप कर देंगे थोड़ा और स्लो हो जाएगा। और यहाँ लो है और ये हाई है। अगर आपको और हाई करना है तो आप मिस्ट पे करके एक पल नीचे कर देंगे पॉइंट, तो ये और स्पीड होते जाएगा। जितना आप नीचे करेंगे ये उतना नीचे स्पीड होते जाएगा। ये ये हो गया इसका front wiper, ये तो सभी जानते हैं, ठीक है, लमसम लोग, बहुत लोग जानते हैं इसको, जो सेडान, हैचबैक या कोई भी अदर गाड़ी चलाते हैं वो इसको जानते हैं कि इसको कैसे यूज़ किया जाता है। बट सबसे बड़ी बात ये है कि जो रियर wiper है उसको कैसे यूज़ करना है। तो आप देख सकते हैं पीछे मेरे वो फ्लैग के पीछे wiper है, बट अभी वो गंदा है, मतलब पीछे का शीशा, तो उसको कैसे साफ़ करना है आइए हम आपको बताते हैं। जैसे ये इसका wiper है तो ठीक है, अब उसी तरह हम इसको क्या करेंगे, इसको आग, आ, आगे पुश ना करके इसको अब ऐसे पीछे पुश करेंगे। अगर रास्ते में कभी जा रहे हैं या ऐसा साफ़ करना हो तो इसको हम ऐसा पीछे, ऐसा पीछे जैसे इसको पीछे दबाएं तो आप देख सकते हैं वो रेयर wiper चालू हो गया। पानी के साथ उसमें से पानी गिर रहा है, ठीक है, देखिए अब wiper चालू हो गया।
अब रियर wiper मान लो अगर आप, ये तो आप जान गए कि इसको अगर हम ऐसे ऐसे हम नीचे पुश करेंगे तो बैक चलेगा पीछे वाला wiper, और आगे पुश करेंगे तो front wiper चलेगा। ओके, अब ये तो हम जान गए। अब अगर अब बारिश हो रही है और पीछे का wiper हम बार बार ऐसे करेंगे तो इसका जो गाड़ी का पानी है, वाटर है, जो स्टोरेज रहता है ढाई लीटर का, उस स्टोरेज से पानी जाता है। तो अगर मान लीजिए बारिश हो रही है और हमें बारिश में बैक wiper चलाना है तो उसके लिए हमें ये जो दिख रहा है ना, ये I N T, इसको ऑफ पे है ये, ठीक है, इसको I N T पे करेंगे, I N T. तो जैसे आप देख सकते हैं पीछे वाला wiper चलने लगेगा, देखिए वो चलने लगा, ठीक है। अगर और तेज बारिश हो रही है, ठीक है, और तेज हो रही है और इसको और तेज करना है तो देखिए जैसे वो पीछे का कंटिन्यू पे चल रहा है, ठीक है, कंटिन्यू पे चल रहा है। अब उसको ऑफ करना है तो यहाँ से आप इसमें I am T पे आएंगे, सीधे ऑफ। I am T थोड़ा स्लो पे है ताकि अगर मान लो हल्का हल्का बूंद हो रही है, हल्का हल्का बारिश हो रहा है, तो उसके लिए I am T है, I N T है, ओके। और ऑफ पे तो ऑफ रहेगा और ये ऑन पे कर देंगे तो वो कंटिन्यू जो बैक wiper है वो ऑन ऑन हो जाएगा। और front wiper के लिए ये एम I S T है, मिस्ट है, जो अभी हम ऑन कर देंगे इसको तो ये front wiper जैसे मिस्ट पे धीरे धीरे अपना स्लो स्लोली काम करना चालू कर देगा, मतलब थोड़ा कुछ सेकंड के लिए जाएगा फिर वेट आ जाए। उसके बाद अगर हम और नीचे कर देंगे इसको, ये और लो के लिए, ये लो के लिए और ये हाई के लिए, सबसे नीचे कर देंगे इसको ना तो बहुत तेज़, ऐसे बहुत तेज़ से जितना तेज़ बारिश होती है उस हिसाब से ये अपना काम करना चालू कर देगा। और ये है कुछ इसके front and rear wiper के इंफॉर्मेशन जो बहुत लोग को मतलब जो गाड़ी स्विच करते हैं, बहुत ज़्यादा मतलब बहुत अच्छे से साफ़ किया इसने, बहुत क्लियर साफ़ किया। जैसे ये इसका गंदगी देखिए यहाँ पे, ओके, ये डस्ट है इसका, आप डस्ट देख सकते हैं कितना डीपली डस्ट है ये, क्योंकि हमने थोड़ा गाड़ी राइड करके आए थे ना दूर से, तो इसलिए थोड़ा डस्ट इस पर ज़्यादा है। और ये क्लीनेस देखिए इसका जो wiper पे इसने साफ़ किया है, बट इसका wiper थ्रो बहुत अच्छा है, जो मतलब आप नीट एंड क्लीन एकदम अच्छे से इसको साफ़ कर देता है। ये इसका वाटर थ्रो है जहाँ से पानी आता है, इस जगह से आपको पानी फ्लो होगा ऐसे पूरा, यहाँ से शेड आप देख सकते हैं ये पानी का है, एंड यहाँ से ये wiper स्टार्ट हो जाएगा पूरा। एंड सबसे अच्छी चीज़ इसमें ये है कि इसका जो पूरा इसका जो wiper है ये पूरा डीप तक, मतलब 180 डिग्री तक पूरा ये क्लीन करता है। इसका क्या है, सबसे अच्छा 180 डिग्री पूरा क्लीन करता है। ये मुझे एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन लगा जो हम सोचे कि आप लोग से शेयर कर सके, क्योंकि बहुत लोग जो होते हैं जो गाड़ी स्विच करते हैं उनको ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ जाता है, ताकि अगर जिसको कोई कंफ्यूजन हो Xuv 700 में कि रियर wiper कैसे चलाया जाता है, तो उसके लिए आपका ये कंफ्यूजन क्लियर हो जाए। हालांकि ज़्यादा बहुत बड़ा इशू नहीं है बट इसको समझने का जो थोड़ा मोड़ा जो फेयर होता है ना, बस उसी में डिफरेंस है। क्योंकि हमने भी एक सेडान से स्विच किया है तो हमें भी इस, इसको समझने में कम से कम दो दिन लग गए थे। फिर जब मैं बहुत सारा बुक्स पढ़ा, इसका मैनुअल पढ़ा, तब मुझे समझ में आया कि इसका रियर wiper कैसे चलता है। तो यही मैं सोचा कि बहुत लोग होते हैं जो बुक्स नहीं पढ़ते, सीधे मतलब गाड़ी उठा लेते हैं, बुक्स को उतना नहीं देखते हैं, जो मैनुअली बताया जाता है कि कैसे क्या करना है, बुक्स पे एक एक चीज़ लिखा रहता है। तो इसलिए हम सोचा कि चलो क्यों ना इस पर एक प्रॉपर वीडियो बना के हम डाल देते हैं, क्योंकि लोग पढ़ने से ज़्यादा देखना पसंद करते हैं और एक वीडियो रहेगा तो लोग को समझने में ज़्यादा आसानी रहेगा, प्रैक्टिकल रहेगा और इससे उनको कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ेगा। एंड हमारे वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching my video and आगे और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो हम आपके बीच लाते रहेंगे।